किसी गाँव में एक माँ और एक बेटी रहती थी। एक दिन बेटी अपनी माँ से बात करने जा पहुँची। बात करते करते समय कब बीत गया, उनको उसका अंदाज़ा ही न रहा। जब वो बात कर ही रहे थे, तब उनका बेटा पीछे से देख रहा था कि वो बातें क्या कर रहे हैं। माँ और बेटी को ये बात बिल्कुल पसंद न आई। जब उनकी बात पूरी हुई, तब उनको दिखा कि उनका बेटा पीछे से देख रहा है। तब बेटा आदर के मारे आगे आया। सबसे पहले उसकी बहन जा पहुँची और उसको डांटने समझाने लगी। यह सुनकर उसकी माँ भी वहाँ पहुँची और बोली, बेटी, ऐसे उसको मत डांटो। अब वह समझ चुका है कि हमें दूसरे की बातें नहीं सुननी चाहिए। इसमें कभी कभी हमारा घाटा हो जाता है। बेटा बोला,
हाँ दीदी, अब मैं समझ चुका हूँ, मुझे दूसरे की बात नहीं सुननी चाहिए। यह गलती मैं दोबारा कभी नहीं दोहराऊंगा।
यह कहकर उसकी माँ वहाँ से चली गई। उसकी माँ के जाते ही वहाँ एक आदमी आके जा पहुँचा। वह किसी गाँव का आदमी था। जब उसकी बहन उसके साथ विद्यालय की कुछ बातें कर रही थी, तब वह आदमी बड़े ध्यान से उनकी सारी बातें सुन रहा था। बातें सुनते सुनते न जाने वह क्या समझ बैठा कि वह वहाँ से जाने की तैयारी करने लगा। जाते समय उसको ध्यान ही नहीं रहा कि वो जा कहाँ रहा है। वो बातें सुनने में इतना धीन था कि उनको पता ही नहीं चला कि वो कहाँ जा रहा है। लड़का और लड़की आपस में बात करते गए।
हाँ भाई, तुम्हारी विद्यालय कैसी चल रही है? ठीक ही चल रही है दीदी, परीक्षा आने वाला ही है, पढ़ाई पर ध्यान देना पड़ता है।
वह दोनों भाई बहन की बात पे सोच विचार करने वह आदमी अपने खेत में जा पहुँचा। वह खेत में जा पहुँचा, एक पेड़ की छांव में खड़ा हुआ तो उसको ध्यान आया कि वह अपना कीमती बस्ता लाया ही नहीं है। उसको जब ध्यान आया कि अपना कीमती बस्ता नहीं लाया, वो झट से घर पहुँचा और अपना बस्ता लेके आया। बस्ता लेके आया और वो पेड़ की छांव में जा पहुँचा। उसको चैन की सांस मिली। वह बैठ गया, अपने हाथ पैर सीधे किए और थोड़ा सो गया। जब वह उसकी नींद खुली तब उसे ध्यान आया।
कि अरे, मैं अपना बस्ता तो यहीं लेके सो गया। मुझे यह बस्ता को कहीं सुरक्षित जगह छुपाना होगा, वरना पता नहीं मेरा कीमती बस्ता कहाँ चला जाएगा।
यह कहकर वह अपना बस्ता छुपाने में व्यस्त हो गया। जब यह बात उसके बेटे को पता चली तब अपना वो बेटा अपनी बहन के पास दौड़े दौड़े गया और वह बोला,
दीदी, आपको पता है, वह काका जो हमारी बातें सुन रहे थे, उनको लगा कि हम विद्यालय की न हो गए उनके कीमती बस्ते की बात कर रहे हैं और वो गलत फहमी में अपना बस्ता लाके कहीं छुपा दिए या तो फेंक दिए।
बहन को सारी बात समझ में आ गई और वो अपने भाई को बोली।
इसलिए हमें दूसरे की बात कभी ध्यान से नहीं सुननी चाहिए, अपना काम करना चाहिए।